अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।
नमस्कार, मैं हूं महक शर्मा और इस वक्त आप लाइव तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के Karnal से। और इस वक्त हम मौजूद हैं Karnal के बसताड़ा टोल प्लाजा पर, जहां पर मैं आपको बताना चाहूंगी कि आज 5 जून है, यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस पर हरियाणा के Karnal के सेक्टर 4 में आज मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का प्रोग्राम था वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पर। और मैं आपको बताना चाहूंगी कि कल ही रात के समय पर 11 बजे के आसपास जो किसान नेता हैं, जो तमाम जो किसान हैं, उन्होंने ये आह्वान किया था कि सुबह 8:30 बजे यहाँ पर टोल प्लाजा पर इकट्ठा होंगे और मुख्यमंत्री के प्रोग्राम को रद्द करेंगे, मुख्यमंत्री के प्रोग्राम को नहीं होने देंगे। लेकिन बड़ी बात मैं आपको बताना चाहूंगी कि रातों रात रैपिड एक्शन फोर्सेस को भी बुला लिया गया। रातों रात बड़े बड़े डंपर Karnal के बसताड़ा टोल प्लाजा पर खड़े कर दिए गए और किसानों को यहीं पर नजरबंद कर दिया गया था। किसानों को Karnal की तरफ आगे बढ़ने ही नहीं दिया। और आप देख सकते हैं आज तो तमाम जो किसान हैं यहाँ पर इकट्ठा हो चुके हैं। हालांकि मैं आपको बड़ी जानकारी ये देना चाहती हूँ कि जो सीएम का प्रोग्राम है वो 9 से 10 बजे के बीच में होना था, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगी कि कड़ी सुरक्षा के बीच जो सीएम का प्रोग्राम है वो सुबह जो 7:45 बजे ही जो हरियाणा के जो सीएम है वो Karnal पहुंच जाते हैं और वो कार्यक्रम 1 घंटा पहले ही खत्म कर दिया जाता है। 1 घंटा पहले ही जो सीएम है वो Karnal पहुंच जाते हैं, उनका कार्यक्रम वहां पर शुरू हो जाता है। लेकिन अब मैं आपको बताना चाहूंगी कि Karnal से सीएम रवाना हो भी चुके हैं। जगदीप सिंह औलख हैं किसान नेता, उनसे जानना चाहेंगे, आप क्या कहना चाहेंगे सर?
क्या कहेंगे, आज जो कार्यक्रम था मुख्यमंत्री का वो पहले से हो गया और अब किसानों क्या करेंगे आगे?
देखो, रात 10 बजे पता लगता है हरियाणा का मुख्यमंत्री, Karnal का विधायक अपने Karnal घर में अपनी विधायक अपने हलके में मुख्यमंत्री भाई Karnal में पहुंच रहा है। रात 10 बजे पता लगता है मुख्यमंत्री सारा प्रोग्राम गुपचुप तरीके से चोर दरवाजे से मुख्यमंत्री के प्रोग्राम रखे जाते हैं। और जैसे रात को 10 बजे पता लगा एक वीडियो डाली जाती है हमारे द्वारा, भाई मुख्यमंत्री के प्रोग्राम का विरोध करेंगे। मुख्यमंत्री का प्रोग्राम कोई 10-11 बजे का था, जैसी जानकारी मिली। उसके बाद मुख्यमंत्री 2 घंटे पहले किसानों के डर से और उसको प्रोग्राम करके
कहीं ना कहीं आपकी भी तो सीआईडी फेल हुई है इस बार की आपने 8:30 बजे यहाँ पर इकट्ठा होने का आह्वान किया था, लेकिन वहां पर तो 7:45 बजे सीएम पहुंच जाते हैं।
देखो, रात हम सोते हैं जब, तो यदि हमारा सीएम इतना डरपोक है सारी रात Karnal में घूमता रहे, क्या कर सकते हैं भैया हम उसका? जे सीएम को हम भी अब भी कहते हैं भाई, हम उसको रात 10 बजे से सुबह 8 बजे तक की छूट देते हैं, वो रात रात घूम ले करे।
तो जब एक मुख्यमंत्री को इतना डर है और वो अपने कॉन्स्टिट्यूंसी में और उसको 2 घंटे पहले प्रोग्राम मतलब करवा के चोर दरवाजे से निकलना पड़ रहा है, इससे शर्म की बात किसी संवैधानिक पद पर कोई और उसको हो नहीं सकते।
सर, आज 5 जून है, पिछले साल की बात करूं यानी कि 2020 5 जून को 3 अध्यादेश आज ही के दिन लागू किया गया था, पूरे जारी किया गया था, माफ कीजिएगा। आज एक साल हो गया, क्या कहना चाहेंगे?
बिल्कुल, आज का हमारे लिए काला दिन है। आज के दिन पिछले साल कोरोना टाइम में इस किसान विरोधी कॉरपोरेटों की सरकार ने हमारे खिलाफ ये कानून बनाए थे, उसका भी ऊपर से संयुक्त किसान मोर्चे का प्रोग्राम आया हुआ था। आज का हमारा प्रतियां फूकनी है। अब हम इसके बाद जहां पर मुख्यमंत्री प्रोग्राम करके गया वहां जाके इसका पुतला फूकेंगे और उसके ऊपर ही हम वो प्रतियां फूकेंगे। और
इसके अलावा क्या क्या कार्यक्रम रहेंगे आज आप?
आज हमारा यही प्रोग्राम है। आज का हमारा प्रतियां फूकने का प्रोग्राम था। अब वो जहां पर मुख्यमंत्री प्रोग्राम करके गया है।
खौफ क्यों है?
देखो, जब आदमी गलत काम करता है तो फिर वो अंदर से डरता है। हमारा मुख्यमंत्री किसान विरोधी, इसने ये किसानों के साथ गद्दारी की है। इसने 2 प्लान वोट लिए, 2 बार मुख्यमंत्री बना, इसको किसानों ने भी वोट दी, सभी वर्गों ने वोट दी। आज ये कॉरपोरेट के हाथों ये सरकार बिक चुकी है। ये किसकी हिम्मत नहीं है ये नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री के पास जाके किसानों के लिए बात कर सके, हरियाणा के किसानों के हित की बात कर सके। इससे बड़ा दुर्भाग्य हमारा क्या होगा।
सर, जिन किसानों की गिरफ्तारी हुई थी, मुकदमे दर्ज करने की बात की जा रही थी, उनकी अभी क्या स्थिति है?
देखो, उसके खिलाफ आज जो संयुक्त किसान मोर्चे का फैसला हुआ है, कल आज राकेश टिकैत और गुरनाम सिंह चढ़ूनी जी के नेतृत्व हजारों किसान गिरफ्तारी देने टोहाना जा रहे हैं। तो देखो, ये हमारे आंदोलन का हिस्सा है, हम विरोध भी करेंगे ना, हम पर्चों से डरते। कैमला में 900 बंदों पे हमारे पे ही पर्चा दर्ज है, हमें उसकी कोई टेंशन नहीं है। और
तो किन किन विधानसभाओं में जाने का आज प्रोग्राम है आपका?
देखो, इंद्री का प्रोग्राम इंद्री वाले करेंगे, बाकी हमारा प्रोग्राम 2 जगह का था, गरौंडा विधायक का और वहाँ पर धर्मपाल गोंदर जो नीलोखेड़ी से विधायक हैं, तो Karnal उनके निवास स्थान के। अब हमने उस प्रोग्राम को इस तरीके से शिफ्ट किया है।
सीएम हाउस भी जाएंगे आज?
नहीं, अब हमारा यही प्रोग्राम जहाँ मुख्यमंत्री आज प्रोग्राम करके गया है वहाँ पर उसका पुतला जाके पुतला फूकेंगे, उसी पुतले के ऊपर हम वो प्रतियां फूके।
तो मुख्यमंत्री से क्या कहना चाहेंगे
मुख्यमंत्री हरियाणा द्वारा सामने के रास्ते से आया जाता और पीछे के रास्ते से निकला जाता, उस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
देखो, मुख्यमंत्री ने तो मुख्यमंत्री का जो पद है ना उसका मजाक बनवा दिया इसने, तो हरियाणा में इसने मजाक बना दिया मुख्यमंत्री के पद का। तो इसको खुद सोचना चाहिए आज ये कितनी गिरावट में है, ये सरकार कितनी गिरावट में है।
सर? रातों रात रैपिड एक्शन फोर्सेज आ जाती हैं, रातों रात हर जिले की पुलिस यहाँ पर आ जाती है, डीएसपी तैनात कर दिए जाते हैं, आपको नजरबंद कर दिया जाता है, ऐसा क्यों?
देखो, ये तो इनके ये अपने कर्मों का फल भुगत रहे हैं। हम जो किसान लोग हैं, हमारी कोई मुख्यमंत्री के साथ निजी दुश्मनी नहीं है, ना ये आंदोलन कोई सत्ता परिवर्तन का कोई राजनीतिक आंदोलन है। ये आंदोलन अपनी मांगों को लेकर है। देखो, ये 82 साल में ये मंडियां और ये हरियाणा पंजाब का सिस्टम बना था, ये बनाने में इस सरकार का कोई हाथ नहीं है, पर आज ये सरकार हमारे इस सिस्टम को ध्वस्त करना चाहती है। यहाँ पर प्राइवेट कॉरपोरेट को हमारी मंडियाँ सौंपना चाहती है, उसके खिलाफ हमारा आंदोलन है। यदि हमारी मंडियाँ और हमारा MSP ना रहा तो हम तो वैसे ही मरेंगे, उससे अच्छा ये हम लड़के मरें। तो हमारी लड़ाई तो अपने पेट की है, इनकी लड़ाई अपनी सत्ता बचाने की है। और अपने इन जो इन्होंने हमारे साथ जो गलत नीतियाँ बनाई हैं, गलत कानून बनाए हैं, हम उसके खिलाफ आखिरी सांस तक लड़ें।
आज पुतला फूकने की भी तैयारी है आपकी, किसका पुतला?
मुख्यमंत्री का जो यहाँ पर Karnal में आया, गुपचुप तरीके से चोरी चोरी मुख्यमंत्री यहाँ पहुँचता है, जहाँ पर वो प्रोग्राम करके गया वहीं पर पुतला फूका जाए।
सर छोटू राम जी का एक सपना था मंडियां खत्म ना हो, उन मंडियां खत्म करके कहीं ना कहीं उनका सपना तोड़ा जा रहा है। उन्होंने जो लड़ाई लड़ी थी किसानों के हक के लिए, वो लड़ाई को खत्म करने जा रहे हैं अब।
देखो, चौधरी छोटू राम ने 1938 में, उस टाइम हरियाणा पंजाब संयुक्त पंजाब होता था, तो मंडी बोर्ड स्थापित करा था अंग्रेजों के राज में। अंग्रेजों के राज में हरियाणा पंजाब का ये मंडी सिस्टम बना, आज उसको 83 साल हो गए हैं। तो ये ऐसे निर्भाग लोग हरियाणा की सत्ता में आए और हमारी केंद्र सरकार में आए। ये हमारे उस 83 साल में जो एक इतना बड़ा पेड़ तैयार हुआ उसको ही ध्वस्त करना चाहते हैं।
बाबा बंदा सिंह बहादुर द्वारा जो जमीनें अलाट की गई थी, दी गई थी
तो मंजीत जी भी हैं इस वक्त हमारे साथ। सर 8:30 बजे सब किसानों ने यहाँ पर इकट्ठा होना था, लेकिन 7:45 बजे CM पहुंच जाते हैं। इनफैक्ट अब तो वो रवाना भी हो चुके हैं Karnal से।
देखिए, रात हमें देर रात पता लगा था, 10 बजे के करीब पता लगा था कि खट्टर आएगा और हमारे किसान साथियों की तरफ से वीडियो जारी की थी। हमें सिर्फ तकरीबन 8 से 9 घंटे मिले थे तैयारी करने के लिए और उस वीडियो को देखकर प्रशासन और हरियाणा सरकार इतनी सदमे में आ गई कि हर जिले से फोर्स यहाँ पर बुला ली गई, पैरामिलिट्री फोर्स बुलाई गई, हमारे किसान लीडरों को नज़रबंद कर दिया। पर मुख्यमंत्री खट्टर ने प्रोग्राम करना था 10 बजे और वो इतना घबराया प्रदेश के किसानों से कि 7:30 7:45 बजे अपना प्रोग्राम करके।
लेकिन मुख्यमंत्री का तो कहना है कि ये काम प्रशासन का है कि किस समय कार्यक्रम करना है।
ये सब ये प्रोग्राम प्रशासन का नहीं है, प्रशासन तो इन्होंने बीच में ले लिया। प्रशासन की तो जैसी ड्यूटी लगाएंगे प्रशासन तो वैसा करेगा। रात पता चला था कि 10 बजे का प्रोग्राम है। मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहूँगा, अगर प्रदेश का मुख्यमंत्री वाकई में मुख्यमंत्री कहने के लायक है, जो समय रखता है उसी समय पर प्रोग्राम करें।
हाँ, अगर प्रशासन का है तो बंदूक किसकी है?
देखिए, बंदूक है सरकार की, बंदूक सरकार की है, कंधा किसानों का है। दो बेटों के ऊपर इन्होंने बंदूक रख रखी है सरकार ने, एक किसान के ऊपर और दूसरा जवान के ऊपर।
तो आज सुबह आपको जाने नहीं दिया या फिर आप लेट हुए यहाँ पर?
नहीं, हमें जाने से कोई नहीं रोक सकता। इन्होंने पहले भी बड़े से बड़े बैरिकेडिंग लगाए हैं। मुख्यमंत्री समय जो इन्होंने निर्धारित किया था, डर के सदमे में पहले ही 2-3 घंटे पहले ही अपना प्रोग्राम करके और चोर रास्ते से निकल चुका था।
तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर कि CM का जो प्रोग्राम है जल्दी, तो ये आप कह सकते हैं कि CM रात को ही Karnal पहुंच गए थे।
बिल्कुल, CM रात को ही Karnal आ गया था और छोटे से अफसर से लेकर बड़े अफसर तक किसी को रात को सोने नहीं दिया, किसी किसान लीडर को रात को सोने नहीं दिया। हमने अपनी तैयारी करी थी, प्रशासन ने अपनी तैयारी करी थी और सुबह ही जल्दी समय निर्धारित से 2 घंटे पहले गुपचुप आया सामने के रास्ते से और गया चोर रास्ते से। ये दुर्भाग्य है।
वैसे कितने किसानों ने इकट्ठा होना था यहाँ पर आज?
देखिए, यहाँ पे हजारों की संख्या में किसानों ने इकट्ठा होना था और अब भी इकट्ठा हो रहे हैं। और अब जहाँ भी मुख्यमंत्री प्रोग्राम करके गए हैं वहाँ पर हम मुख्यमंत्री का पुतला जलाएंगे और तीनों काले कानूनों की प्रतियों का भी दहन वहीं करेंगे।
तो तीनों काले कानूनों की जो प्रतियां हैं उनका भी दहन करेंगे। और सबसे बड़ी बात ये है कि जहां पर मुख्यमंत्री अपना कार्यक्रम करके गए हैं वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पर, आज जहां Karnal के सेक्टर 4 में मुख्यमंत्री का कार्यक्रम था वहीं पर उनका पुतला भी फूंका जाएगा हजारों की संख्या में। हालांकि यहां पर आज किसानों ने इकट्ठा जरूर होना था, 8:30 बजे का समय निर्धारित किया जाता है, लेकिन रातों रात रैपिड एक्शन फोर्सेस बुला ली जाती हैं, आसपास के जिलों के तमाम पुलिस को बुला लिया जाता है, डीएसपी तक को तैनात यहां पर कर दिया जाता है, हर जिले के डीएसपी को तैनात कर दिया जाता है, महिला पुलिस हो पुरुष पुलिस हो हर किसी को तैनात कर दिया जाता है। कुछ महिलाएं भी हमारे साथ हैं, क्या कहना चाहेंगे आज आप लोग कहाँ से हैं? ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि आज यानी कि 5 जून को आज वही दिन है जब साल 2020 लॉकडाउन के चलते ही 3 अध्यादेश को जारी किया गया था। आज ही के दिन एक साल हो चुका है कि 3 अध्यादेश जिसके खिलाफ में लगातार जो किसान है पिछले 6 महीने से विरोध प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं, आंदोलन खड़ा करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन बड़ी बात यह है कि 6 महीने जरूर हो गए, लेकिन आज भी किसान डटा हुआ है, बना हुआ है और अपनी मांगों को लेकर इसी तरीके से खड़ा हुआ है। क्योंकि आज भी जो CM का प्रोग्राम था जहां पर वो परियोजनाएं भी उन्होंने शुरू की, कुछ शिलान्यास भी करने के लिए पहुंचे थे और बड़ी जानकारी देते हुए भी CM नजर आ रहे थे। और अगर जब उनसे ये पूछा गया कि किसानों ने जो आह्वान किया था उसके चलते समय कहीं ना कहीं पहले कर दिया गया कार्यक्रम का, तो उन्होंने यही कहा था कि समय पहले करना या बाद में करना वो प्रशासन का काम है, वो हमारा काम नहीं है। हमारा काम था कार्यक्रम करना और वो आए और अब Karnal से रवाना भी हो चुके हैं। लेकिन यहाँ के जो किसान हैं वो आज 5 जून को, क्योंकि 3 अध्यादेश को जारी किए हुए एक साल हो चुका है, आज ही के दिन जहां पर मुख्यमंत्री का कार्यक्रम है, अब से कुछ समय बाद हजारों की संख्या में यहाँ पर किसान इकट्ठा होंगे और उसके बाद Karnal की तरफ रवाना होकर वहीं पर CM का पुतला फूंकेंगे जहां पर आज मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का कार्यक्रम हुआ है। आप सभी लोगों से अपील, इस वीडियो को देखें भी और इसे शेयर जरूर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं महक शर्मा, हरियाणा के Karnal से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।